आधी रात, 3 डिसेंबर 1901 विशाका पटनम हारबर एक भयानक विसपोर्ट की आवाज ने उस शांत रात की खमोशी को चकना चूर कर दिया और स्थानिये लोगों को आतंख के महौल में डाल दिया इतना ही नहीं, इस पोर्ट से डट के किनारे कुछ इमारतों की खिर्की के सीशे भी तुक्रे तुक्रे हो गए ये इस बश्ट था कि वे भीशन आवाज बंदरगा के पुर्व में समुद्र से आई थी गौर तलब बात ये है कि प्रधान मंदरी इंडरा गांदी ने पाकिस्तान के खिलाफ युद की खोशना करके पस कुछ ही घंटे गुजरे थे चेहदातर लोगों ने सोचा कि युद के हिस्से के रूप में उन पर हमला किया जा रहा है हाला कि बाद में इस संसनी केज बात का फर्दाफाश हुआ कि विस्पोट के पीछे भारती नौसेना का ही हाथ था इस विस्पोट की आवाज भारती विबान भागपोत आईनेस विकरांद को फसाने के लिए विशाका पट्नम हार्बर के बाहर इंतिजार कर रही पाकिस्तानी नौसेना की पंडुब्बी बीएनेस गाजी पर भारती नौसेना के विधवनशक आईनेस राशपूद की दुनाई से हुई थी मतलब शिकारी ही स्वें शिकार बनाया गया इस वीडियो में हम ये रुमांचक आणी देख सकते हैं कि कैसे विकरांद के लिए बनायेगे जाल में भारती सेना ने गाजी को फसाया विशाल भारत को दो भागों में विवाजत करते हुए अंग्रेजों ने भारत को कभी न सूपने वाला घाओ देकर छोड़ दिया पाकिस्तान की भी दो हिस्से थे भारत की दाई और पुर्वी पाकिस्तान तथा बाई और पश्चमी पाकिस्तान लेकिन सत्ता रूरी सीरे का केंद्र पश्चमी पाकिस्तान दोरा पुर्वी पाकिस्तान को एक कॉलनी प्रांध की तरह देखा गया था इसके किलाफ पुर्वी पाकिस्तान में जन्ता के गुस्से की लहर उठ रही थी 1970 तक ये अपने चरम पे थी शेक मुझीबुर रह्मान के नेतरित्व में अवामी लीग ने उस वर्ष 6 डिसेंबर को हुई पाकिस्तान के आम चुनाव में अधिकांश सीटें जीती लेकिन ये पश्चमी पाकिस्तान के शाशकों को बिल्कुल ही स्वीकारे नहीं था इसके खिलाफ मुझीबुर रह्मान के नेतरित्व में पूरे पुर्वी पाकिस्तान में जबर्दस विरोध शुरू हो गया नवंबर 1971 के पहले सब्तास से पुर्वी पाकिस्तान में स्थिती बहुत खराब थी वहाँ पर एक भारतिय सैनिय कारवाई की उमीद में पाकिस्तानी नेत्रित्व ने इसका मुकाबला करने की योजना बनाई और अपने सैनिकों को हाई एलर्ट जारी किया लेकिन पाकिस्तान को जदे से जदे परिशान करने वाली खबर दिन वदिन पुर्वी पाकिस्तान से आ रही थी महत्वपून रूप से पाकिस्तानी नौसेनिक पंडबी पेड़े में असंख्ये बंगाली नाविकों ने भारत का पक्ष लिया ये पुर्वी पाकिस्तान के समुत्री शेत्र में परियाप सुरक्षा सुनिश्चत करने के पाकिस्तानी नौसेना के परियासों के लिए एक बड़ा जटका था मौजूदा स्तिती को गंबीरता से लेते हुए भारतिय नौसेना ने पहले ही बंगाल की खाड़ी में अपने विमान वहाग पोथ आईनेस विक्रांत की नेत्रित्व में एक मजबूत नौसेनिक बल तेनाद कर दिया था ये इतना सफल रहा कि पश्चिम पाकिस्तान से पुर्वी पाकिस्तान जाने वाले जहाजों का बंगाल की खाड़ी में प्रवेश करना असंभव था इस तरह की पूरी नौसेनिक नाकबंदी ने पुर्वी पाकिस्तान में तेनाद तीन सेने गुटों के लिए एक बड़ा संकट पैदा कर दिया पाकिस्तानी सेना अच्छी तरह से जानती थी कि अगर युद परियाप्त आपूर्ती या समर्थन के बिना आगे बढ़ता है तो उनकी हार आसन थी लेकिन इसका मुकाबला करने के लिए उनके पास एक ही विकल्प था पाकिस्तान नौसेना के तत कालीन प्रमुख वाइस एड्मिरल मुजफर हसन ने गरना की कि अगर विक्रान्थ नश्ट हो गया तो ना केवल भारती घेराबंदी को उठाय जा सकता था बलकि भारती नौसेना का मुकाबला कमजोर हो जाएगा और उन्हें हरा दिया जाएगा इसलिए उन्होंने पाकिस्तान नौसेना संचालन विभाग से किसी भी कीमत पर आइनेस विक्रान्थ को नश्ट करने की योजना के साथ आने को कहा वाइस एड्मिरल हसन ने अपनी प्रमुक पंडुब्बी पीएनेस गाजी को ये करतव्वे सौपने का फैसला किया उस समय पाकिस्तान नेवी की सबसे बड़ी पंडुब्बी पीएनेस गाजी जो की टेंच क्लास की थी पाकिस्तान ने संयुक्त राज अमेरिका से सेंटो सैन ने समझोते के तहत खरीदी थी 1570 टन वजनी और 95 मीटर लंबी इस फिशाल पंडुब्बी का संचालन 93 नाविकों की एक टीम ने किया था इससे जुड़ा ब्रास दो सोनार बहुत दूर के लक्षों का पता लगाने में सक्षम था इसके अलावा 28 हेवी वेट टार्पीडो लॉंच करने के लिए ट्यूब भी PNS गाजी में जुड़ी मी थी इन सभी विशेशताओं ने PNS गाजी को एशिया की सबसे शक्तिशाली पंडुब्बी बना दिया निर्धारित कारेकरम के अनुसार 14 नमंबर 1971 की मद्धे रातरी में PNS गाजी को कराची हारबर के अपने ग्री बंदरगा से बंगाल की खाड़ी में आईनस विक्रांथ की तलाश में रवाना किया गया इस पंडुब्बी को दो निर्देश दिये गए थे पहला आईनस विक्रांथ और उसके अनुरक्षकों को खोजे और नश्ट करें दूसरा विशाका पट्नम के बंदरगा के बाहर बारूदी सुरंगों को बिखेर कर जहाजों को नश्ट कर दे जहां भारती नौसेना के जहाजों के पुनवपूर्ती के लिए आने की संभावना है उन्हें पाकिस्तानी नौसेना प्रमुग द्वारा दोनों लक्षियों को पूरा किये बिना कराची नहीं लोटने का निर्देश दिया गया था दरासल प्यनेस गाजी का दोरा एक आत्मगाती मिशन था लेकिन भारती नौसेना प्यनेस गाजी की तेनाती पर नजर रखे वे थी इसलिए भारती नौसेना ने पाक पंडुबी को खोजने और नश्ट करने के उद्देश से अरब सागर में विशेश युत्पोतों और पंडुबियों को तेनात किया निर ने इस निशकरश प्याधारित था कि अत्यांत खतरनाक प्यनेस गाजी पश्चिम और पुर्व में भारती नौसेना के जहाजों के लिए एक बड़ा खत्रा पैदा करेगा भारती नौसेना की आखों में दूल डाल कर कराची से हजारों समुद्री मील दूर बंगाल की खाड़ी तक प्यनेस गाजी की यात्रा कभी आसान नहीं थी अरब सागर के माध्यम से मद्दे भाग जहां भारती जहाजों की आनुपस्तिती निर्धारित की गई थी दक्षिन की ओर बढ़ना और शिरलंका के पुर्व से भारते तट के साथ अधिक्तम पीनेस गाजी की यात्रा कारेकरम निम्नानुसार निर्धारित किया गया था पीनेस गाजी ने ठीक यही यात्रा मार्ग अपनाया हाला की तामिल लाडू में भारती नौसेना सिग्नल स्टेशन पर गाजी के संचार संकेतों को टेप किये जाने के बाद नौसेना खुफिया निर्धेशाले ने दक्षिनी हिंद मासागर में एक पाक पंडूबी की उपस्तिती का पता लगाया उन्होंने तुरंथ नई दिल्ली स्थित मुख्याले को सूचना भेजी भारती नौसेना उस समय जानती थी कि दुश्मन के नौसेनिक बेड़े के पास किवल एक ही पंडूबी है जो पाकिस्तान के टट से इतनी दूर यात्रा करने में सक्षम है इसके अलावा पुर्वी पाकिस्तान से भारती पक्ष में आए बंगाली सब मरीनर्ज ने भारती खुफिया को गाजी के बारे में सारी जानकारिया दी गाजी की मौजूदकी की पुष्टी के साथ ही भारती नौसेना ने ना सिर्फ बंगाल की खाडी में अपने जहाजों को इलर्ट जारी किया बलकि पाक पंडूबी की तलाश भी तेज कर दी लेकिन पुर्वी नौसेना कमान के कमांडर वाइस एड्मिरल एन के कृष्टन ने गरना की की गाजी का अंतिम लक्ष विक्रांत होगा इसलिए मदरास के बंदरगा में रह रहे विक्रांत को सुरक्षित अंडमान सागर में सानंतरत कर दिया गया अंडबान सागर जो एक लिगून पानी है जिसमें पंडुबियां कभी नहीं चुप सकती इस मामले में उन्हें भारती नौसेना का चीफ एड्मिरल स.M. नामित किया गया था नंदा को भी प्रभाव शाली समर्थन प्राप्त था फिर नौवंबर 1971 के अंतिम सप्ता में मदरास के पुरुव से समुद्र में गश्ट लगा रहे एक भारती नौसेना के जहाज को उनके संचार ट्रांस्मीटरों पर एक रेडियो संदेश प्राप्त हुआ ये गाजी दुवारा पुर्वी पाकिस्तान के चटगाउं बंदरगा पर भेजा गया एक जरूरी संदेश था जिसमें बंडुपियों में एक विशेश प्रकार के सनेहक का उप्योग करने का अनरोध किया गया था इसके साथ ही बंगाल की खाड़ी में पेनेस गाजी की मौजूद्गी की पुष्टी हुई नौसेना प्रमोप एड्मिरल नंदा ने वाइस एड्मिरल कृष्णन को गाजी को फसाने का निर्देश दिया ये बहुत खतरनाक पंडूपी अगर बंगाल की खाड़ी में कुछ दिन ही रह जाती तो भारतिय जाहजों को बड़ा खत्रा हो सकता था इसलिए भारतिय नौसेना ने आगे उत्तर की और बढ़ने से पहले गाजी को फसाने का फैसला किया वाइस एड्मिरल एनके कृष्णन और टीम द्वारा तयार किया गया एक बहुत ही चतुर जाल गाजी को विशाका पटनम के टट पर फसाने का निर्ने लिया गया इसके लिए भारत ने एक पुराना विद्वन्चक तयार किया जिसे डी कमिशन करने के लिए विशाका पटनम लाया गया था आइनेस राजपूत नाम के इस जहाज को भारत ने 1948 में ब्रिटेन से खरीद लिया था लेकिन ये पंडूबी रोधी मिशन के लिए 21 टरपीडो और 70 डेप चार्ज सहीद सभी उपकरनों के साथ एक जहाज था अगला कदम था राजपूत के रेडियो काक्ष से बंगाल की खाडी में आइनेस विकरांद के रूप में अन्य भारती जहाजों को नकली रेडियो संदेश भेजना इन संदेशों को वास्तविक संदेशों के रूप में लेते हुए गाजी के नाविक विक्रान्थ पर हमला करने के लिए विशाका पट्नम के बंदरगा पर पहुँच गए 25 नुमेंबर 1971 को मदरास के पुर्वी टट पर पी एनस गाजी दुआरा डक्षनी भारत में स्थित भारतिय नौसेना के संचार खुफिया सावरों की खोच की गई थी इस थान का पता नौसेनिक खुफिया ने तब लगाया जब गाजी का करांची के अपने ग्री बंदरगा पर भेजे गए एक रेडियो संदेश को इंटरसेप्ट किया गाजी का संदेश था कि आयनेस विक्रांत विशाका पत्नम के बंदरगा में है और वे मिशन के लिए पूरी तरह से तयार है इस सुचना के बाद भारतिय नौसेना के विशेश पंडुबी रोधी युद कारेबल ने मदरास और विशाका पत्नम के टटो पर व्यापक तलाशी ली और बंगाल की खाड़ी की गेराईयों में शिकार की तलाश जारी रखी एक हफ़ते की तलाशी के बाद भी भारतिय नौसेना के जहास कामयाब नहीं हो पाए साथ ही साथ उन्होंने टटो को छोड़ दिया और गेरे समुद्र तक अपनी खोज का विस्तार किया लेकिन PNS गाजी भारती जहाजों की नजरों के बिना विशाका पटनम के टट पर तुपका हुआ था हिन मासागर छेत्र में इन सभी घटनाओं के बीच पाकिस्तान ने 3 डिसमबर 1971 की शाम को भारत पर हवाई हमला किया जो युद अब तक अप्रत्यक्ष था अब से स्पष्ट हो गया इसके बाद विशाका पटनम स्थित नौसेना की पुर्वी कमान ने बंगाल की खाड़ी में सैने अभियानों के लिए अपने सभी जहाजों को तेनाद करने का फैसला किया लेकिन गाजी की मौजूदकी अभी भी विशाका पटनम के टटपर ही थी ये मानकर हर कदम बड़ी सावधानी से लिया गया पुर्वी नौसेना कमान ने उस दिन आधी रात तक जहाजों को बंदरगा से बाहर लाने का फैसला किया वाइस एड्मिरल कृष्णन की रननीतिक खासी को भहकाने के लिए भीडित को पहले रखना था उन्होंने इस मिशन के लिए आईनेस राजपूद को चुना राजपूद के कमांडर इंचीफ कैप्टन इंदर सिंग को बुलाया गया और गाजी की निकटता की व्याख्या करने और जहास्त में इंदन भरने के तुरंत बाद बंदर का चोड़ने का सुझाव दिया कारिकरम के अनुसार इंदन भरने और रोशनी और अन्ने नविगेशन सिस्टम बंद करने के बाद आएनेस राशपूद आधी रात को विशाका पट्नम हारबर से बाहर निकल गया राशपूद तब विमान वहग द्वारा प्रेशित भारी प्रसारन शुरू करके यात्रा कर रहे थे इस समय पिएनेस गाजी बंदरगा के बाहर के छेतर में ख़दानों को बिखेर कर अपने परिणाम की प्रतिक्षा कर रहा था सुरक्षा कारणों से सभी सिगनल बंद कर दिये गए थे और इसलिए पंडूबी पेरिस्कोपिक गेराई तक गई और बंदरगा के निगरानी कर रही थी अचानक उन्होंने देखा कि एक विदवन्शक तेज गती में उनकी ओर आ रहा है गाजी जल्दी से समुद्र में डूब गया और गेराई में चिपने की कोशिश की लेकिन जब राजपूद नाले के बाहर आया तो उन्होंने अपने सामने पानी में तेज हलचल देखी और उस और दोर पड़े इसे गाजी मानकर कप्तान ने जल्द ही डेप्ट चार्ज का इस्तमाल किया टेप्ट चार्ज में से एक गाजी के सामने टर्बीडो रूम में फट गया परिनाम एक भैंकर विस्पोट था उस भीशन विस्पोट में राजपूद को भी कुछ नुकसान हुआ था पल भर में ही गाजी को बंगाल की खाड़ी की गेराईयों में एक जल्द समादी मिल गई उस समय एश्या की सबसे बड़ी पंडुबी की प्रतिष्ठा में भारतिय नौसेनिक शक्ती को चुनौती देने के लिए विशाका पट्म पहुची गाजी आज भी अपने अदूरे सपनों के साथ समुधर तल पर पड़ी है एक समय चूख विद्वन्शक का सहरा लेकर गाजी जैसी परिश्कृत पंडुबियों को नश्क करने के लिए गाजी का पतन जिसे पाकिस्तान अभी भी स्विकार करने के लिए तयार नहीं है यही भारतिय नौसेना की चकाचौंत और चमतकार जैसी युद्जीत में से एक है जै हिंद